Welcome to our channel tech mechanical and electrical. आज मैं डिस्कस करूंगा 50 most important question and answer for fitter turner machinist. Fitter turner machinist के लिए 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। तो ये NIMI मतलब नेशनल इंस्ट्रक्शनल मीडिया इंस्टीट्यूट, ये NIMI का क्वेश्चन बैंक है। तो इसमें बहुत सारा क्वेश्चन है, 200 का आसपास क्वेश्चन है। तो मैं आज 50 क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा, तो वीडियो बहुत ही अच्छा होगा। 50 क्वेश्चन हो सकता, लेकिन जब हम डिस्कस करेंगे एक क्वेश्चन का सपोर्टिंग और भी 3-4 पॉइंट बताते रहूँगा, तो एटलीस्ट 50 क्वेश्चन से आप लोगों का 150 से 200 क्वेश्चन बन जाएगा। तो वीडियो शुरू होने से पहले आप लोग से मेरा रिक्वेस्ट है कि जो जो वीडियो देख रहे हैं पूरा वीडियो देखिए, और वीडियो देखने से पहले कॉपी और पेन लेके प्लीज़ आप लोग बैठिए। वीडियो में बहुत सारा क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ईच एंड एवरी क्वेश्चन आप लोग कॉपी में नोट्स डाउन कर लेना, ठीक है, तो आप लोगों के लिए अच्छा होगा। मैं कोशिश करूंगा जितना हो सके एक्सप्लेन करने का। और आज का वीडियो पूरा ध्यान से देखना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो मैं आप लोग like comment share and subscribe करना, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके,
तो आज का first question, in outside micrometer datum line and graduation are marked on. जो आउटसाइड माइक्रोमीटर होता है इसका डाटम लाइन और ग्रेजुएशन लाइन कहाँ मार्क होता है? तो पहले जानना है माइक्रोमीटर क्या है। माइक्रोमीटर एक प्रिसीशन इंस्ट्रूमेंट होता है, बहुत ही एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट होता है, जिसका लिस्ट काउंट होता है 0.01 mm, जिसका लिस्ट काउंट होता है 0.01 mm, ठीक है। तो ये वर्नियर स्केल से भी बहुत ही एक्यूरेट होता है। तो ये हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं? कोई भी एक राउंड जॉब है तो राउंड जॉब को मेज़र करने के लिए, जो एक्सटर्नल डायमेंशन मेज़र करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं आउटसाइड माइक्रोमीटर। और जो इंटरनल जो डायमेंशन है इसका मेज़र करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं इनसाइड माइक्रोमीटर। तो आउटसाइड माइक्रोमीटर का जो डाटम लाइन, एक सोच लो एक आउटसाइड माइक्रोमीटर है, एक बैरल है और एक थिम्बल है, ठीक है। तो बैरल में एक ये जो होता है इसको बोलते हैं डाटम लाइन और इसको बोलते हैं ग्रेजुएशन, ठीक है। 1 2 3 4, इसको मेन स्केल बोलता है या मेन डिवीजन बोलता है, और नीचे जो रहता है इसको सब डिवीजन बोलता है। ईच मेन के मेन स्केल के वैल्यू जो वैल्यू होता है वो होता है 1 mm, ठीक है। और जो सब डिवीजन का जो वैल्यू होता है वो होता है 0.5 mm, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ ये वाला पॉइंट्स कॉपी में नोट्स डाउन कर लेना। तो इसका जो राइट आंसर होगा डाटम लाइन और ग्रेजुएशन, तो ये डाटम लाइन और ग्रेजुएशन इसका मार्क होता है बैरल में, ठीक है। तो B is the right answer. Next question, The two parts of a try square, try square के जो दो पार्ट्स होता है तो वो क्या क्या है, तो हम लोग जानते हैं ट्राई, ट्राई स्क्वायर का दो पार्ट होता है, वो होता है स्ट्रोक एंड ब्लेड, ठीक है। तो स्ट्रोक और ब्लेड, तो हम लोग ट्राई स्क्वायर का ड्रॉ कर लेते हैं। एक ट्राई स्क्वायर है, इसको बोलता है ब्लेड और इसको बोलता है स्ट्रोक, ठीक है। तो ये हम लोगों को जो स्क्वायरनेस, कोई भी एक मेटल है तो ये मेटल का स्क्वायरनेस चेक करने के लिए हम लोग ट्राई स्क्वायर यूज़ करते हैं। ट्राई स्क्वायर में 90 डिग्री, ये वाला एंगल 90 डिग्री होता है, इसीलिए हम लोग स्क्वायरनेस चेक करते हैं, ठीक है। और क्या क्या पॉइंट्स होते हैं, try square is made up of, try square hardened steel से बनता है। ट्राई स्क्वायर का जो वैल्यू होता है, जो साइज होता है, वो 100 एम एम, दो सौ एम एम और डेढ़ सौ एम एम, तीनों साइज होता है, ठीक है। और इसका जो एक्यूरेसी वो होता है zero point zero zero two M M पर टेन एम एम। ये जो सब जो जो क्वेश्चन पेपर nimi में है तो मैं ज़्यादातर क्वेश्चन में डिस्कस कर दिया हूँ पिछला वीडियो में। अगर कोई मेरा वीडियो डेली देखते हैं तो उन लोगों को पता है कि क्या क्या क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि नहीं। ये जो ट्राई स्क्वायर का एक्यूरेसी है, ट्राई स्क्वायर क्या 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 पार्ट है, ऑलरेडी मैं डिस्कस कर दिया हूँ, ठीक है। तो पिछला वीडियो भी आप लोग देख लीजिए ये वीडियो देखने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये micrometer has a negative error 0.03 mm. What is the correct reading if the micrometer measures 40.53 mm? एक माइक्रोमीटर का नेगेटिव एरर दिया है 0.03 mm और उसका जो अभी मेजरिंग, कोई भी एक जॉब को मेज़र करने के बाद जो मेजरमेंट दिखा रहा है वो दिखा रहा है 40.53 mm। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, क्वेश्चन के में कभी-कभी क्वेश्चन में भी आता है, जो एक्चुअल रीडिंग होता है, एक्चुअल रीडिंग का फॉर्मूला होता है, जब नेगेटिव एरर का, जब नेगेटिव एरर बोल देता है तो एक्चुअल एरर का फॉर्मूला होता है observe reading plus negative error. Actual माने मेन रीडिंग क्या हो रहा है, ठीक है। तो ऑब्जर्व रीडिंग हम लोग क्या देख रहे हैं, ऑब्जर्व मतलब क्या भी देख रहे हैं, वो है 40.53 देख रहे हैं, और इसका जो नेगेटिव एरर है क्या है 0.03, ठीक है। तो इसको जब ऐड कर देंगे वो हो जाएगा 40.56 mm, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है, नेगेटिव एरर जब बोल देता है तब एक्चुअल रीडिंग का फॉर्मूला होता है observe reading plus negative error. और जब इधर पॉजिटिव एरर बोल देता है, पॉजिटिव एरर, तब हो जाता है actual reading is equal to observe reading minus positive positive error, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, kerosene oil is used as a coolant while drilling a workpiece made of. Kerosene oil हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं कूलेंट के रूप से? जब एल्यूमिनियम हम लोग यूज़ करते हैं तो केरोसिन ऑयल हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका जो राइट आंसर है ये होता है सी।
Which one of this bond is most commonly used on grinding wheel? Grinding wheel में हम लोग कॉमनली कौन सा व्हील यूज़ करते हैं, कॉमनली कौन सा बॉन्ड यूज़ करते हैं? तो कौन सा बॉन्ड यूज़ करते हैं? विट्रीफाइड बॉन्ड हम लोग यूज़ करते हैं। तो पहले बताएंगे बॉन्ड क्या है। बॉन्ड होता है एक सब्सटेंस जो कटिंग एब्रेसिव जो होता है उसका साथ मिक्सर होके वो जो मिक्सर बनता है वो मिक्सर से हम लोग ग्राइंडिंग व्हील बनाते हैं। तो ग्राइंडिंग व्हील बॉन्ड और एब्रेसिव जो होता है, कटिंग एब्रेसिव होता है, वो मिल के बनता है, ठीक है। तो बॉन्ड में बहुत सारा बॉन्ड होता है, जैसे विट्रीफाइड रबर सेलेक्ट बॉन्ड होता है। विट्रीफाइड बॉन्ड का अगर बात करेंगे तो vitrified bond heavy stock removal purpose के लिए यूज़ होता है। कोई भी जगह में अगर बहुत सारा मेटल को एक साथ रिमूव करना है, हेवी स्टॉक रिमूवल करना है, ज़्यादा मेटल रिमूव करना है, तो विट्रीफाइड बॉन्ड यूज़ करता है। तो वेट सरफेस, ऑयली सरफेस, नॉर्म जैसे नॉर्मल टेम्परेचर में कोई इसके ऊपर इफेक्ट नहीं फैलता, ठीक है। रबर बॉन्ड हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं? जहाँ पे स्मॉल डिग्री ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी होता है, जैसे कटिंग व्हील में होता है, तो उधर हम लोग रबर व्हील यूज़ करते हैं। सेलेक्ट व्हील, जहाँ पे heavy duty and large wheel का ज़रूरत होता है, वो हम लोग उधर हम लोग यूज़ करते हैं सेलेक्ट व्हील, ठीक है। सेलेक्ट व्हील में फिनिश बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। और सिलिकेट व्हील हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं? जहाँ पे विट्रीफाइड बॉन्ड से कम मेटल रिमूव करना है, ठीक है, उधर हम लोग सिलिकेट बॉन्ड यूज़ करते हैं। और एक होता है रेजोनाइट बॉन्ड। रेजोनाइट बॉन्ड होता है हाई स्पीड जब व्हील होता है उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं resinite bond. Next question, in the figure given below which one of the cross pin hammer. तो इसमें क्रॉस पिन हैमर होता है ए, जो राइट साइड में इधर तरफ होता है तो उसको बोलता है क्रॉस पिन हैमर, ये होता है स्ट्रेट पिन हैमर और ये होता है बॉल पिन हैमर, ठीक है। Next question, for general purpose a bench vice is fixed at a height of. जो जनरल पर्पस के लिए हम लोग बेंच वाइस कर यूज़ करते हैं उसका जो हाइट होता है वो होता है 106 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि ऑलमोस्ट 1 मीटर, ये भी राइट आंसर है, ठीक है, क्योंकि हम लोग जानते हैं 100 centimetre is equal to 1 metre, तो अगर ऑप्शन में मीटर से क्वेश्चन दिया है तो 1 metre is the right answer, ठीक है। Identify the machine shown in the figure given below. ये कौन सा मशीन का फोटो पिक्चर है? ये होता है स्लॉटर मशीन, क्या क्योंकि एक जॉब है इसमें अगर स्लॉट बनाना पड़ता तो इधर से टूल ऊपर से ऐसे ऐसे मेटल काटते रहता, तो ये स्लॉटिंग पर्पस में जो खांचे जो काटना पड़ता तो इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं स्लॉटर मशीन, ठीक है। तो slotter is the right answer. Next question, the bed of a lathe is made of. Lathe का जो बेड होता है, लेथ मशीन का, उसका बेड होता है किस धातु से बनता होता है, किस धातु से बनता है? कास्ट आयरन, क्योंकि cast iron can resist high compressive strength. High compressive जब हम ज़्यादातर जब दब देता है तो उसको लोड ले सकते हैं, कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ को सहन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा C is the right answer, cast iron. Next question है, which of this is not a part of centre lathe. Centre lathe का कौन सा पार्ट नहीं है? सैडल सेंटर लेथ का पार्ट है, लीड स्क्रू है, आर बार है, आर बार नहीं है, फीड रॉड है, ठीक है। तो R bar is the right answer. R bar milling machine का, ड्रिलिंग मशीन का पार्ट होता है। Next question, in the in the figure given below identify the lathe operation being done. ये जो फिगर दिया है कौन सा ऑपरेशन है? लेथ ऑपरेशन। ये होता है नार्लिंग ऑपरेशन। नार्लिंग ऑपरेशन क्या है? Knurling operation is not a cutting operation. Knurling operation को कटिंग ऑपरेशन हम लोग बोल नहीं सकते। जैसे थ्रेड कटिंग होता है, टर्निंग होता है, ये काटता नहीं है मेटल, ये फॉर्म करता है। क्या फॉर्म करता है? एक अच्छा ग्रिप, ग्रिपिंग सरफेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो नार्लिंग के लिए है जो स्पीड जरूरी होता है वो होता है one third of turning speed. हम लोग टर्निंग स्पीड अगर 90 रखेंगे, 90 मीटर पर मिनट, तो इसका स्पीड हो जाएगा वन थर्ड, मतलब 30 metre per minute is the right answer. Knurling के लिए हम लोगों का 30 मीटर पर मिनट स्पीड चाहिए, ठीक है। Next question, which among of this metal is the lightest. कौन सा लाइटेस्ट मेटल है? तो aluminium is the right answer, क्योंकि एल्यूमिनियम का स्पेसिफिक ग्रेविटी बहुत ही कम होता है। जिस जिसका स्पेसिफिक ग्रेविटी जितना कम होता है उसका वेट भी उतना ही कम होता है। एल्यूमिनियम का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है 2.7, ठीक है। Next question, identify the gauge shown in the figure given below. ये कौन सा गेज है? तो ये होता है वायर गेज, ठीक है। वायर गेज का जो रेंज होता है जीरो टू थर्टी सिक्स होता है। अकॉर्डिंग टू NIMI, NIMI का हिसाब से जीरो टू थर्टी सिक्स, कभी कुछ कुछ बुक्स में देता है कि जीरो टू फोर्टी भी देता है, तो दोनों राइट है। अगर दोनों ऑप्शन में रहेगा तो ए राइट है।
अगर दोनों ऑप्शन क्वेश्चंस में रहेगा तो both of the answer is right, okay. तो दोनों आंसर ही राइट होगा। अगर अलग अलग दिया है तो अलग अलग जब दिया होगा तब zero to thirty six is the right answer. तो इसका बारे में थोड़ा बता देता हूँ। ये जो साइज होता है ना, आप लोग देख सकते हैं जीरो में सबसे ज़्यादा होता है और जो थर्टी सिक्स होता है उसमें सबसे छोटा साइज होता है। तो जीरो का जो साइज होगा वो थिकनेस ऑफ द वायर का साइज सबसे बड़ा होगा और थर्टी सिक्स में सबसे कम होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसको बोलता है वायर गेज, ठीक है, इसको बोलता है wire gauge. Next question, which of this is an example of semi liquid lubricant. कौन सा सेमी लिक्विड लुब्रिकेंट का उदाहरण है, एग्जाम्पल है। तो लुब्रिकेंट का बारे में मैं बहुत बार डिस्कस कर दिया हूँ। जो जो पिछला वाला मैं वीडियो डिस्कस किया हूँ, अगर जो जो चैनल में नया हो प्लीज़ वो वाला वीडियो आप लोग देख लीजिए, क्योंकि उसमें जो भी टॉपिक मैं क्लियर किया हूँ लुब्रिकेंट का पूरा टॉपिक मैं क्लियर कर दिया हूँ। हैक्सो का जब स्टार्ट करता हूँ तो हैक्सो का सब पूरा टॉपिक क्लियर कर देता हूँ। तो आज का क्वेश्चन सेम टॉपिक से आया है, सेमी लिक्विड लुब्रिकेंट। तो सेमी लिक्विड लुब्रिकेंट होता है ग्रीज, ठीक है। सॉलिड लुब्रिकेंट होता है ग्राफाइट, टेल्क, वैक्स, और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल होता है मॉलीबोडिनम डाइसल्फाइड, जो इसरो एग्जाम में आया था, ठीक है। You are satellite centre Bengaluru जो क्वेश्चन पेपर था उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था। तो टोटल चार होता है, graphite, talc, wax and molybdenum disulphide. ये होता है सॉलिड, और जो लिक्विड होता है वो होता है लार्ड ऑयल, कस्टर्ड ऑयल, ठीक है। तो next question, the most important cutting fluid in all machining operation is. जो all type of machining operation होता है तो उसमें कौन सा कटिंग फ्लूइड ज़्यादातर यूज़ करते हैं? तो उसमें हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं सॉल्यूबल ऑयल, ठीक है, क्योंकि माइल्ड स्टील में भी सॉल्यूबल ऑयल यूज़ करते हैं, ज़्यादातर हम लोग माइल्ड स्टील यूज़ करते हैं, तो सॉल्यूबल ऑयल हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन एल्यूमिनियम जब यूज़ करते हैं तब हम लोग केरोसिन यूज़ करते हैं, ठीक है। जब हम लोग कास्ट आयरन यूज़ करते हैं तब एयर यूज़ करते हैं, ड्राई एयर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सॉल्यूबल ऑयल का अगर मिक्सचर देखेंगे तो ऑयल रहता है वन परसेंट और जो वाटर रहता है उसमें टोटल ट्वेंटी परसेंट रहता है। तो जो रेशियो होता है oil is to soluble oil is to oil is to water one is to twenty. तो ज़्यादातर एग्जाम में घुमा के देता है वाटर इज टू ऑयल देता है, तो वाटर इज टू ऑयल जब देगा तो ट्वेंटी इज टू वन हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ ध्यान रखना। Next question,
Which of this cutting tools is use to finish and enlarge hole. कौन सा कटिंग टूल जो होल को एनलार्ज करने में, फिनिश करने में काम में आता है। एनलार्ज मतलब बड़ा करने में और फिनिश, अच्छा फिनिश देने के लिए आता है। तो हम लोग रिमर यूज़ करते हैं क्योंकि डाई हम लोग थ्रेड करने, आउटसाइड एक्सटर्नल थ्रेड करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। टैप हम लोग यूज़ करते हैं इंटरनल थ्रेड करने के लिए, और बोरिंग बार बोर करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। और रिमर यूज़ करते हैं हम लोग अच्छा फिनिश देने के लिए और एग्जैक्ट डायमेंशन में ले, ले जाने के लिए। तो रिमर के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो मोस्ट ऑफ द रिमर होता है राइट हैंडेड रिमर, और जो हेलिकल फ्लूटेड रिमर होता है वो होता है लेफ्ट हैंडेड रिमर। तो हेलिकल फ्लूटेड रिमर हम लोग लेफ्ट हैंडेड रिमर क्यों यूज़ करते हैं, हेलिकल फ्लूटेड रिमर हम लोग क्यों यूज़ करते हैं? स्मूथ कटिंग एक्शन देता है। स्मूथ कटिंग मतलब कोई भी स्टक नहीं होता, बीच में कोई जो कोई भी जाम, कोई भी जंप नहीं होता, इजीली वो कटिंग एक्शन होता है, मतलब इजीली वो घूमता है, ठीक है। और जो फिनिश आता है बहुत अच्छा फिनिश आता है, इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं हेलिकल फ्लूटेड रिमर। और जो क्यू ए होता है, क्यू ए में अगर थ्रेड करना, रिमिंग करना पड़ता तो रिम क्यू ए में जब रिमिंग करना पड़ता तब हम लोग हेलिकल फ्लूटेड रिमर यूज़ करते हैं। तो क्वेश्चन आता है कि रिमर का अनइवन स्पेसिंग ऑफ टीथ क्यों होता है? अनइवन स्पेसिंग ऑफ टीथ होता है क्योंकि इसका जो कटिंग एज होता है, इसका जो डिस्टेंस होता है अनइवन होता है, ठीक है। बड़ा होता है, ये छोटा होता है, ये छोटा होता है, ये अगर छोटा होता है तो ये बड़ा हो जाएगा। तो ये क्यों होता है uneven spacing of teeth? Teeth का बीच में जो स्पेस होता है तो अनइवन की एक क्यों नहीं होता, बराबर क्यों नहीं होता? क्योंकि जब हम लोग uneven spacing of teeth use करते हैं तब जो चैटरिंग होता है ना, रिमिंग का टाइम जब चैटरिंग आवाज़ होता है तो आवाज़ नहीं होता है। आवाज़ कम करने के लिए हम लोगों को यूज़ करना पड़ता है अनइवन स्पेसिंग ऑफ टीथ। अगर सेम टीथ अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो बीच टीथ का बड़ा जो बीच में जो गैप होता है अगर सेम होता तो इसका जो रिमिंग करने का टाइम आवाज़ होता तो बहुत ज़्यादा होता। तो हम लोग स्पेस को थोड़ा बढ़ा देते हैं आवाज़ को, चैटरिंग आवाज़ को कम करने के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process of bevelling the end of an existing drill hole is called. कोई भी एक ड्रिल होल है, ऐसे एक ड्रिल होल है, ऐसे एक ड्रिल होल है, तो इसका जो सरफेस है तो उसको थोड़ा बिवेलिंग, मतलब बिवेल मतलब क्या होता है, बिवेल मतलब ऐसे होता है, अगर साइड व्यू से देखेगा तो ऐसे कर देता, होल जो है इसको ऐसे बना देता है। तो ऐसे हम लोग क्यों बना देते हैं, तो ये ऑपरेशन को क्या बोलते हैं, ये ऑपरेशन को बोलते हैं काउंटर सिंकिंग ऑपरेशन, ठीक है, काउंटर सिंकिंग ऑपरेशन इसको बोलते हैं। और बोरिंग मतलब क्या होता है, बोरिंग मतलब तो बोर होना। एक ड्रिल किया हुआ होल को बोर कर बड़ा करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं बोरिंग, ठीक है। और स्पॉट फेसिंग क्या होता है, जहाँ पे हम लोगों का एक वॉशर लगाना पड़ता है, वॉशर बोल्ट लगाना पड़ता है, वो बोल्ट लगाने के लिए एक स्पेस का ज़रूरी होता है, वो स्पेस बनाने के लिए हम लोग स्पॉट फेसिंग करते हैं। स्पॉट फेसिंग के लिए हम लोग फ्लाई व्हील भी, फ्लाई कटर भी हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और काउंटर बोरिंग क्या बोलते हैं, काउंटर बोरिंग होता है accommodating socket head screw. Socket head screw जो जो होता है, सॉकेट हेड स्क्रू को स्थान देने के लिए हम लोग जो फ्रंट पोर्शन करना पड़ता है उसको बोलते हैं काउंटर बोरिंग। और जो काउंटर सिंकिंग वो सिर्फ बिवेल कर देता, थोड़ा चैम्फर टाइप कर देता, जबकि हम लोग थ्रेड काटते हैं, थ्रेड काटने का टाइम वो इजीली अलाइन हो, हो जाता, ठीक है, वो टैब इजीली अलाइन हो जाता है, इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं काउंटर सिंकिंग। काउंटर सिंकिंग जैसे हम लोग बोलते हैं कि फ्रंट पोर्शन में जो डीप बार रहता है, बार मतलब जो अनवांटेड मेटल चिप्स रहता है, तो उसको हटाने के लिए हम लोग भी काउंटर सिंकिंग करते हैं, ठीक है। चैम्फर करने के लिए हम लोग करते हैं। जो स्क्रू है तो काउंटर सिंक जो रिबेट होता है उसको हम लोग स्थान देने के लिए हम लोग काउंटर सिंकिंग करते हैं। तो बहुत सारा पर्पस होता है काउंटर सिंकिंग का। टोटल फोर एंगल होता है, seventy five, eighty, ninety, one twenty, ठीक है। Next question, figure given below shows a type of cut of a file, what is it. ये कौन सा काट ऑफ फाइल होता है? और हम लोग जूम करके देखेंगे तो अब लोग सही से देख नहीं पा रहे, तो ये ऐसा टाइप, इस टाइप का है। तो कौन सा काट ऑफ फाइल में टीथ का आकार त्रिभुजाकार ट्रायंगुलर होता है? वो होता है rasp cut file. Rasp cut file में जो टीथ होता है वो होता है ट्रायंगुलर, और इसका जो रस्प कट फाइल का जो शेप होता है वो होता है हाफ, हाफ राउंड, ठीक है, हाफ राउंड होता है, मतलब अर्धा वृत्ताकार, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, जो फाइल के बारे में अगर हम लोग बताएंगे तो फाइल का टोटल चार टाइप्स का काट होता है, single cut, double cut, rasp cut, curve cut. तो फाइल के बारे में पूरा डिटेल्स में मैं बता दिया हूँ, अगर कोई चैनल में नहीं है तो प्लीज़ पिछला वाला वीडियो जाके देख लेना, बहुत अच्छे से डिस्कस किया, फाइल का एक भी क्वेश्चन उधर से छूटेगा नहीं, ठीक है। Next question, The teeth of hacksaw blade are bent as shown. जो टीथ होता है हैक्सो ब्लेड का वो थोड़ा बेंट होता है, ऐसे आया, अगर हम लोग देखेंगे ऐसे आया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे जा रहा है। क्यों बेंट होता है? तो मैं पहले ही बता दिया, ये इसको जो बोलता है ये बोलता है सेटिंग ऑफ टीथ बोलता है। तो हैक्सो का सेटिंग ऑफ टीथ का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हैक्सो के बारे में मैं भी डिस्कस कर दिया हूँ, फिर से मैं बता देता हूँ। सेटिंग ऑफ टीथ हम लोग क्यों करते हैं, जो वर्क पीस का अंदर जो ये मेटल काटता है ना, जो ब्लेड काटता है मेटल, जो ब्लेड का जो थिकनेस होता है, इसे ब्लेड का थिकनेस है, इससे बड़ा गैप बनाने के लिए हम लोग सेटिंग ऑफ टीथ यूज़ करते हैं। क्योंकि ये जब हैक्सो करते हैं तो हम लोग का सीसा मोशन होता है, तो हम लोग पूरा सीधा रख नहीं सकते हैं, थोड़ा इधर उधर हिल जाता है। तो अगर ब्लेड का थिकनेस और ये जो मेटल करते हैं गैप अगर सीध समान हो जाता तो थोड़ा अगर बेंड हो जाता ब्लेड हैक्सो का, हैक्सोइंग का टाइम, तो क्या होता, उधर मेटल में लगता और ब्लेड टूट जाता। इसीलिए थोड़ा बड़ा गैप काटता है, क्योंकि ये टीथ जो होते हैं इधर भी थोड़ा बेंड होता है, उधर भी थोड़ा बेंड होता है। जब टोटल मेटल काटता है तो थोड़ा गैप थोड़ा बड़ा हो जाता है इसमें। इसीलिए ये जो फाइलिंग के टाइम फ्री मूवमेंट हम लोग पा सकते हैं, और जो वर्क पीस और जो ब्लेड के अंदर जो फ्रिक्शन होता है वो भी हम लोग कम कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको बोलता है, इसको बोलता है सेट, इसका फुल फॉर्म होता है सेटिंग ऑफ टीथ, ठीक है। Next question, it is the type of a paper that can be used for sanding down hard and rough surfaces. It is called. एक टाइप का पेपर होता है जो कोई भी हार्ड और रफ सरफेस को हम लोग इजीली सैंडिंग डाउन मतलब स्मूथ कर देने के लिए, एकदम प्लेन कर देने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं इमरी पेपर। तो आप लोग सभी जानते हैं कि इमरी पेपर हम लोग सरफेस फिनिश को अच्छा करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। टफ पेपर भी नहीं, हार्ड पेपर भी नहीं, रिजिड पेपर भी नहीं है, ठीक है। तो emery paper is the right answer. Next question, figure below shows spark characteristics of our four different alloy steel, which one represent high carbon steel. ये चार टाइप्स का एलोय का स्पार्क का जो इमेज है, तो इसमें कौन सा हाई कार्बन स्टील का है, तो हाई कार्बन स्टील का होता है ये वाला, ठीक है, ए। तो आप लोग प्लीज ड्राइंग देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन में आ सकता है कि ये nimi बेस का क्वेश्चन है ना, nimi हम लोगों का मेन बुक है, क्वेश्चन इधर से ही आएगा, देख सकते हैं बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है।
Which one of this is not a type of oxyacetylene flame? Oxyacetylene flame कौन सा नहीं है? तो हम लोग जानते हैं न्यूट्रल फ्लेम होता है, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम होता है, कार्बोराइजिंग फ्लेम होता है, तो नेचुरल फ्लेम नहीं होता है, ठीक है। तो न्यूट्रल फ्लेम में क्या होता है, जो ऑक्सीजन, जो एसिटिलीन और ऑक्सीजन का जो मात्रा होता है उसका रेशियो समान होता है, समान समान मात्रा में हम लोग अगर 50-50% यूज़ करेंगे, 50-50, ठीक है, तो समान रहता है, ठीक है। तो ये न्यूट्रल फ्लेम हम लोग ज़्यादातर जगह में यूज़ करते हैं, जैसे cast iron, mild steel, stainless steel, aluminium, copper, सभी मेटल के लिए यूज़ होता है न्यूट्रल फ्लेम। अगर बात करेंगे ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम के बारे में, तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ऑक्सीजन का मात्रा ज़्यादा होता है, तो ऑक्सीजन का मात्रा ज़्यादा है इसीलिए हम लोग यूज़ करते थे control the burning of zinc, zinc का जो बर्निंग होता है उसको कंट्रोल करने में, और वेल्डिंग ब्रास, ब्रास का वेल्डिंग के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और कार्बोराइजिंग फ्लेम, कार्बोराइजिंग फ्लेम हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं, इस, इसमें कार्बोराइजिंग मतलब इसमें कार्बन ज़्यादा रहता है, तो कार्बोराइजिंग में एसिटिलीन ज़्यादा रहता है। जैसे ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ऑक्सीजन ज़्यादा होता है, वैसे कार्बोराइजिंग फ्लेम में एसिटिलीन ज़्यादा होता है। जो एसिटिलीन होता है उसका केमिकल फॉर्मूला होता है सी टू एच टू। तो जब हम लोगों का एसिटिलीन का मात्रा ज़्यादा होता है तो कार्बन का भी मात्रा ज़्यादा होता है, तो कार्बन का मात्रा ज़्यादा होता है इसके लिए, इसीलिए इसको बोलता है कार्बोराइजिंग फ्लेम, ठीक है। तो next question, the drill hole is larger than the size of the drill used, it could be due to, it could be due to most important questions for fitter turner machinist. जब हम लोग कोई ड्रिल लेते हैं तो उसका साइज हम लोग लेता है लैंड टू लैंड। सबका डाउट है कहाँ से हम लोग ड्रिल, ड्रिल का डायमीटर चेक करते हैं, तो ड्रिल का डायमीटर हम लोग चेक करते हैं लैंड टू लैंड। आप लोग प्लीज़ ध्यान रखना, ठीक है। और इसका जो ड्रिल का डायमीटर होता है, तो एक सोचो द-, दस एम एम का ड्रिल हम लोग यूज़ किया है, उसके बाद जो ड्रिलिंग होने के बाद जो होल बनाया तो दस एम एम होना चाहिए, लेकिन दस एम एम से हो मतलब बड़ा हो गया, ग्यारह एम एम हो गया। क्यों ऐसा होता है? अगर हम लोग का लैंड में डायमीटर सही रहेगा, दस एम एम रहेगा, और जो कटिंग एज होता है वो अगर ये अनइक्वल होता है, एक ऐसा होता है एक बड़ा होता है, तो ऑटोमेटिकली ये दस एम एम से ज़्यादा मेटल काटेगा, तो होल भी बड़ा हो जाएगा। इसीलिए जो प्रॉब्लम होता है इसका कारण होता है unequal length of cutting edge. Cutting edge का जो लेंथ होता है वो इक्वल होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, ये होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, ठीक है। लेकिन वो नहीं होता, बड़ा हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली होल बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो next question,
If a bench vice is over tightened what is likely to be damage. एक बेंच वाइस के स्पिन अगर बेंच वाइस को अगर हम लोग ओवर टाइटन मतलब बहुत ज़्यादा टाइट कर दिया हो तो इसमें क्या डैमेज हो सकता है? तो इस, इसका जो स्पिंडल होता है वो डैमेज हो जाएगा, ये माइल्ड स्टील से बनता है, तो ज़्यादा हम लोग टाइट टाइट करेंगे तो स्पिंडल डैमेज हो जाता है। तो स्पिंडल, और एक क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन मैं बता देता हूँ। Spindle is made up of mild steel, ठीक है। Square nut is made, made up of phosphorus bronze, handle is made up of mild steel, ठीक है। फिक्स जॉ, हार्ड जॉ, जो फिक्स जो होता है और मूवेबल जो होता है वो भी होता है कास्ट आयरन का बना होता है, ठीक है। Next question, which one of this is not a base unit under SI system of unit. SI system of unit जो होता है कौन सा बेस यूनिट नहीं होता है? द बेस यूनिट हम लोग टोटल जानते हैं, मेन जो यूनिट होता है वो सेवन यूनिट होता है और दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स होता है, एक होता है स्टेरेडियन और एक होता है रेडियन, ठीक है। तो बाकी जो जो होता है इसमें केल्विन आता है, कैंडेला आता है। केल्विन होता है टेम्परेचर का, कैंडेला होता है अमाउंट ऑफ सब सॉरी मोल होता है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, कैंडेला होता है लुमिनियस ऑफ इंटेंसिटी, और चार बेस यूनिट होता है तो वो मैं बाद में भी बता दूँ, जैसे केजी होता है, ठीक है, मास का यूनिट होता है केजी, ठीक है, जैसे सेकेंड टाइम का होता है सेकेंड। तो आप लोग ये वाला सब याद रखना। और अगर बात करेंगे जूल का, तो जूल होता है डेराइव्ड यूनिट। डेराइव्ड यूनिट मतलब इसको बोलता है कि जो यूनिट दो किंबा दो से ज़्यादा बेस यूनिट से मिल के बना होता है उसको बोलता है डेराइव्ड यूनिट, ठीक है। तो डेराइव्ड यूनिट जूल होता है। तो अगर हम लोग जूल का बारे में बात करेंगे तो जूल होता है वर्क डन का यूनिट, काइनेटिक एनर्जी का यूनिट, ठीक है। तो हीट का भी यूनिट होता है। तो अगर बात करेंगे हीट का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है जूल, अभी लोग याद रखना। अगर जूल का बात करेंगे तो जूल होता है work done, work done work done का यूनिट होता है जूल। तो work done equal to force into distance. तो फोर्स का पहले हम लोग को जानना पड़ेगा क्योंकि फोर्स भी डेराइव्ड यूनिट होता है। तो फोर्स होता है force equal to mass into acceleration, ठीक है। तो मास का होता है केजी और इसका जो होता है एक्सीलरेशन का जो होता है वो होता है metre per second square, sorry sorry second square. तो आप लोग देख सकते हैं ये सब बेस यूनिट है। केजी होता है, हम बता दिया, मास का यूनिट होता है केजी, मीटर होता है डिस्टेंस का, और एस होता है मतलब सेकेंड, सेकेंड होता है टाइम का यूनिट। तो निकल गया फोर्स का क्या है केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे अगर हम लोग लिख देंगे work done equal to force into distance हम लोग जानते हैं, तो force equal to KG metre per second square into distance. Distance मतलब डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर, ठीक है। तो ये होता है टोटल वर्क डन का यूनिट। तो ये हो जाएगा KG metre square per second square. तो ये वाला क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में भी आता है कि वर्क डन का जो फॉर्मूला होता है तो वो क्या क्या होता है, KG metre per second square, KG बहुत सारा ऑप्शन देता है, वो होता है KG metre square per second square. तो कभी कभी ऑप्शन में भी ऐसा दे देता है KG metre square, sorry metre square second to the power minus two भी होता है, क्योंकि हम लोग सेकेंड जब ऐसे था KG metre square per second square, सब पर के जब हम लोग डिवाइड को जब ऊपर ले जाएंगे तो माइनस टू हो जाता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन में साइंस में आता है, ठीक है। Next question, next and most important question for fitter machinist turner, क्योंकि हीट ट्रीटमेंट आप लोगों को जानना जरूरी है। तो हीट ट्रीटमेंट का क्वेश्चन है, the main purpose of heat treatment process normalising is. तो हीट ट्रीटमेंट जो प्रोसेस होता है तो उसमें नॉर्मलाइजिंग का क्या उद्देश्य होता है, क्या उसका हीट ट्रीटमेंट मतलब उष्मा उपचार, तो उष्मा उपचार में जो नॉर्मलाइजिंग होता है तो उसका क्या मुख्य जो उद्देश्य होता है, पर्पस क्या होता है। तो पहले जानना है हीट ट्रीटमेंट क्या है। हीट ट्रीटमेंट मतलब कोई भी एक मेटल है उसको हीट दे के जो ट्रीटमेंट करता है, ट्रीटमेंट मतलब उसको मैकेनिकल प्रॉपर्टीज में चेंज करता है। जैसे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज होता है, उम, टेनासिटी, ठीक है, malleability, ductility, hardness, brittleness, toughness, elasticity, ठीक है। तो ये जो प्रॉपर्टी है ना, तो हीट देके जो चेंज करता है तो इसको बोलता है heat treatment heat treatment process. तो हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस में, अ, मेन आता है जैसे हार्डनिंग, टेम्परिंग, एनीलिंग, नॉर्मलाइजिंग। तो हार्डनिंग का अगर बारे में बात करेंगे तो हार्डनिंग का काम होता है मेटल को हार्ड करना, इतना हार्ड करना कि कोई भी दूसरे मेटल को कट सकता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट होता है टेम्परिंग। तो टेम्परिंग में क्या होता है, मेटल जब ज़्यादा हार्ड हो जाता है तो मेटल बहुत ही ज़्यादा ब्रिटल हो जाता है। तो क्वेश्चंस में ये तो बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चंस है, तो मैं पिछला बार भी बहुत क्लास, बहुत सारा क्लास में डिस्कस कर दिया हूँ कि हार्डनिंग जब ज़्यादा हो जाता है ब्रिटल में, ब्रिटलनेस भी ज़्यादा हो जाता है। जब ब्रिटलनेस ज़्यादा होता तो जल्दी जल्दी टूट जाता, कोई भी मेटल गिर जाता तो मेटल टूट जाएगा। तो ब्रिटलनेस को कम करने के लिए कोई भी अगर मेटल है उसमें ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी रहेगा तो मेटल हम लोगों को कोई काम में नहीं आएगा, क्योंकि उसका ज़्यादा रिस्क रहेगा, गिर जाएगा तो टूट जाएगा। तो रिस्क से कम मतलब
कम रिस्क से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि टेम्परिंग कर देते हैं। तो टेम्परिंग में क्या होता है, जो हार्डनेस प्रॉपर्टी रहता है तो उसको वो, वो वाला जो हार्डनेस प्रॉपर्टी जिस मेटल में है उसको लेके हम लोग फिर से रीटेम्परेचर रीहीट करते हैं। तो रीहीट कितना डिग्री में करते हैं, बिलो 400 डिग्री सेंटीग्रेड में करके हम लोग उसको हीट करके धीरे धीरे कूलिंग कर देते हैं। तो इसमें क्या होता है, तो मेटल का अंदर टफनेस बढ़ जाता है और ब्रिटलनेस कम हो जाता है। टफनेस बढ़ जाता है तो टफनेस मतलब वो कोई भी शॉक होता है कि कोई भी वाइब्रेशन होता है तो एब्जॉर्ब कर सकते हो, टूटता नहीं है। तो टफनेस प्रॉपर्टी इंक्रीज करने का जो प्रोसेस है उसको बोलता है हम लोग टेम्परिंग, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रोसेस अगर हम लोग बात करेंगे नॉर्मलाइजिंग। नॉर्मलाइजिंग में क्या होता है, मेटल को नॉर्मल करना। नॉर्मल मतलब मेटल के अंदर जब हीट ट्रीटमेंट करता है उसके अंदर बहुत सारा स्ट्रेस रहता है, स्ट्रेन रहता है, उसको कम करने के लिए, रिमूव कर देने के लिए, एकदम बाहर निकलने के लिए हम लोग जो प्रोसेस करते हैं उसको बोलता है नॉर्मलाइजिंग, ठीक है। स्ट्रेस फ्री मेटल हम लोग को बनाने के लिए हम लोग करते हैं नॉर्मलाइजिंग। और जो एनेलिंग होता है, एनेलिंग का दो उद्देश्य होता है, जो क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा है। एनेलिंग का काम होता है मेटल को सॉफ्ट करना और मेटल का मशीनेबिलिटी प्रॉपर्टी बढ़ाना, ठीक है। तो हीट ट्रीटमेंट का चार जो प्रोसेस है मैं डिटेल्स में जितना हो सके मैं डिस्कस कर दिया हूँ, ठीक है। जब मेटल का जो हीट ट्रीटमेंट क्लास लेंगे तब हम पूरा डिटेल्स में और भी अच्छा से बता दूंगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा reduce stress, induce stress. Induce मतलब उसका अंदर जो स्ट्रेस है उसको स्ट्रेस को निकालने के लिए हम लोग नॉर्मलाइजिंग करते हैं। तो, तो स्ट्रेस का जो यूनिट होता है, कभी कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो वो होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो कभी कभी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि स्ट्रेन का यूनिट क्या है, तो लास्ट में दिया रहता है नो यूनिट, ठीक है। तो this is the right answer, no unit is the right answer, ठीक है। तो next question, the heat treatment process annealing is done. तो मैं पहले ही बता दिया कि एनीलिंग हम लोग क्यों करते हैं, मेटल को सॉफ्ट करने के लिए। तो सॉफ्टनेस को बढ़ाने के लिए हम लोग करते हैं एनीलिंग, ठीक है। Next question, what is the type of filing being done as shown in figure given below. जो फिगर जो दिया है ना, ये ये फिगर में कौन टाइप मतलब फाइलिंग जो मेथड है, तो ये मेथड का नाम क्या है, straight straight filing, plane filing, draw filing ना फिनिश फाइलिंग। तो ये आप लोग देख सकते हैं जब मेटल इधर से है
तो स्ट्रेट फाइलिंग होता तो हम लोग इधर से ही फाइल को चलाना पड़ता, इधर से चलाना पड़ता, ठीक है, इधर से चलाना पड़ता। तो हम लोग जब मेटल इधर से है और जब हम इधर से हम लोग फाइलिंग कर रहे हैं, ऐसे ऐसे, जो ऐसे ऐसे जब घिसता है तो ये फाइलिंग को बोलते हैं ड्रॉ फाइलिंग। ड्रॉ फाइलिंग हम लोग ज़्यादातर करते हैं जो मेटल को जो ऊंचा नीचा रहता है ना, कभी मेटल जब काटते हैं तो एक, एक पोर्शन टेढ़ा हो जाता है, मतलब कम डा-, डाउन हो जाता है, तो उसको हम लोग स्ट्रेट करने के लिए हम लोग ड्रॉ फाइलिंग कर देते हैं। तो ड्रॉ फाइलिंग करने के बाद फिनिश भी थोड़ा अच्छा आता है, ठीक है। Next question, V block is use to hold round bar. हम लोग जानते हैं वी ब्लॉक राउंड बार को होल्ड करने के लिए यूज करते हैं। तो it has a V group, इसका वी ग्रुप है, उसका जो एंगल होता है, तो वी ग्रुप का जो एंगल होता है ऐसे रहता है, तो वी ग्रुप का जो एंगल होता है वो होता है 90 डिग्री, ठीक है। Next question, figure below shows a tool mark A, इधर ए होगा, सॉरी इधर ए लिखने भूल गया, which removes taper shank drill from the nose of the machine spindle. एक ड्रिल है तो ड्रिल टैंक है, तो इधर तक होल्ड रहता है, ठीक है। तो इसका अंदर डाल के जब ये जो ये डाल के जब हम लोग इधर से थोड़ा स्प्रेस दे देते हैं, हैमर मार देते हैं, तो ये ड्रिल का टैंक खोल के नीचे आ जाता है, ठीक है। तो टेपर सैंक ड्रिल में होता है मोर्स टेपर। तो मोर्स टेपर के बारे में अगर मोर्स टेपर जब हम लोग ऐसे करके अटक देते हैं तो इधर जो इधर है तो इधर अटक जाता है, ठीक है, मशीन स्पिंडल में अटक जाता है। तो क्या होता है, तो इस आर बार में इधर अटक जाता है। तो ये जो टूल होता है इसको हम लोग बोलते हैं ड्रिल ड्रिफ्ट। ड्रिल ड्रिफ्ट से भी क्वेश्चन आता है, ड्रिल ड्रिफ्ट क्या काम में यूज होता है। ड्रिल ड्रिफ्ट जो टेपर सैंक ड्रिल है उसको निकालने के लिए, मशीन स्पिंडल से निकालने के लिए हम लोग ड्रिल ड्रिफ्ट यूज करते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा drift. Next question, what should be use to check leakage before oxy acetylene welding equipment. कोई भी ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग इक्विपमेंट हो कि कोई भी जगह जहाँ पे लीक है, उधर हम लोग सोप वाटर अगर हम लोग यूज़ करेंगे तो हम लोगों को पता चल जाता है कि उधर लीक है कि नहीं, क्योंकि उधर से बबल्स जैसा निकालता है, ठीक है। बबल्स जैसे जब भी निकालता है तब हम लोगों को पता चलता है कि उधर थोड़ा लीक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा soap water. Next question,
Which caliper is use to measure width of a slot. तो मैं जब फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस किया था उसमें भी डिस्कस कर दिया कि विड्थ ऑफ द स्लॉट, क्योंकि इंटरनल का कोई भी डायमेंशन लेने के लिए, कि कोई भी, आ, इंटरनल का मेजरमेंट लेने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं इनसाइड कैलिपर। तो उधर हम लोग बताया था कि इनसाइड माइक्रोमीटर, तो इधर माइक्रोमीटर नहीं है तो इस हम लोग इधर क्या यूज़ करेंगे, इनसाइड कैलिपर, ठीक है। Next question, which of this is an example of shrinkage fit. Shrinkage fit का उदाहरण क्या है? तो जो कार्ट रिम होता है ना, तो इसका Hindi form I don't know, तो इसका राइट आंसर एक्चुअली होगा cart rim on wooden rim, ठीक है। लकड़ी के रिम पर कार्ट रिम को फिक्स करने का टाइम हम लोग यूज करते हैं shrinkage fit. Next question, which of this is a correct statement. कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? तो एक क्लिप फीट का बारे में बात किया है, तो फीट का अगर बारे में अगर बात करेंगे तो मैं फीट लिमिट फीट टॉलरेंस का क्लास ले लेंगे, बहुत इजी क्लास होगा। एक बार मैं हम लोगों को आप लोगों को पूरा समझ में आ जाएगा, क्योंकि बहुत ही इजी तरीका से मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो फीट के बारे में थोड़ा मैं बता देता हूँ। क्लियरेंस फिट क्या होता है, इंटरेंस फिट क्या होता है और ट्रांजिशन फिट क्या होता है। क्लियरेंस मतलब होल जब बड़ा होता है और जब शाफ्ट छोटा होता है तब हम लोगों को होता है क्लियरेंस फिट, मतलब उसमें क्लियरेंस रहता है, गैप रहता है, इसीलिए इसको क्लियरेंस फिट बोलता है। जब इंटरफेरेंस फिट होता है तो इंटरफेरेंस फिट में क्या होता है, शाफ्ट बड़ा हो जाता है और व्हील छोटा हो जाता है, तो फिट जब करता है तो टाइट फिट हो जाता है, तो इसको बोलता है उसमें कोई भी स्पेस क्लियरेंस नहीं रहता है, इसमें इसको बोलता है, इसीलिए इसको बोलता है इंटरफेरेंस फिट। और ट्रांजिशन फिट क्या होता है, ट्रांजिशन फिट फिट उसको ही बोलता है समटाइम कभी-कभी वो क्लियरेंस फिट भी प्रोवाइड कर देते हैं, कभी-कभी इंटरफेरेंस फिट प्रोवाइड कर देते हैं। तो जि-, जिस फिट में कभी-कभी क्लियरेंस फिट और कभी-कभी इंटरफेरेंस फिट प्रोवाइड करता है उसको बोलता है ट्रांजिशन फिट, ठीक है। तो ऐसा होता है कभी-कभी जो मैक्स अलाउंस हम लोग निकालते हैं, मैक्स अलाउंस में हो गया इंटरफेरेंस फिट और जो मिनिमम अलाउंस है उसमें होगा क्लियरेंस फिट, तब हम लोग बोलते हैं कि ये होता है ट्रांजिशन फिट, ठीक है। तो मैं बता दिया, तो इसमें जो राइट आंसर होगा एक्चुअली ये ट्रांजिशन फिट में sometime provide clearance fit, sometime provide interference fit, interference fit, तो D is the right answer. कभी-कभी इंटरफेरेंस और कभी-कभी क्लियरेंस फिट प्रोवाइड करता है। Next question, in a riveted joint the plates are placed end to end. End मतलब जो कि ना लास्ट होता है, तो उस लास्ट ऐसे ऐसे दोनों मेटल का हम लोग ज्वाइंट करेंगे तो ये जॉइंट को क्या बोलते हैं, तो आप लोग जानते हैं इजी जॉइंट, इसको बोलते हैं बट जॉइंट, इसको बोलते हैं बट जॉइंट।
तो कभी-कभी क्वेश्चन में देता है दोनों प्लेट है वो एक दूसरे का ऊपर ऐसे रख के हम लोग जो ज्वाइंट देते हैं तो उसको बोलता है कौन सा फिट, तो वो होता है लैप जॉइंट, ठीक है। तो उसको बोलता है, सॉरी, उसको बोलता है कौन सा जॉइंट, तो उसको बोलता है लैप वेल्डिंग जॉइंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो edge joint, edge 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 joint कर देते हैं, कॉर्नर मतलब कॉर्नर टू कॉर्नर हम लोग जब ज्वाइंट कर देते हैं तो उसको कॉर्नर ज्वाइंट बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक गेज इज बेसिकली ए बोलता है, बोल रहा है कि गेज, तो गेज एक होता है चेकिंग इंस्ट्रूमेंट, चेकिंग इंस्ट्रूमेंट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चेकिंग इंस्ट्रूमेंट। गेज से बहुत सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो मैं एक दिन इतना सारा गेज के बारे में बात करूंगा, एटलीस्ट 30 से 40 गेज के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो गेज का जो कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है गेज कौन सा मेटल से बनता है, तो ये बनता है एलो स्टील से, एलो स्टील से गेज बनता है। तो गेज को वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी बनाने के लिए हम लोग जो प्रॉपर्टी को करता है उसको बोलता है केस हार्डनिंग प्रोसेस। तो आप लोग प्लीज़ याद रखना, इस क्वेश्चन में बहुत सारा डाउट था लेकिन मैं क्लियर कर देता हूं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केस हार्डनिंग हम लोग करते हैं वेयर रेजिस्टेंस, वेयर रेजिस्टिंग जो प्रॉपर्टी है उसको इंक्रीज करने में गेज में, गेज का, ठीक है। तो कुछ कुछ स्टूडेंट बोलता है कि गेज का जो वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी करता है तो उसको बोलता है टेम्परिंग, तो हम बता देते हैं इसको पू-, वो पूरा गलत आंसर है, क्योंकि वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी बढ़ाना केस हार्डनिंग का काम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तब case hardening. Which of this sheets is the thinnest, कौन सा सीट सबसे ज़्यादा थिन है? तो मैं पहले ही बता दिया कि जीरो में सबसे ज़्यादा मतलब सबसे बड़ा होता है, जीरो से जब संख्या बढ़ते हैं 1 2 3 4 5 6 जैसे बढ़ता है तो जो साइज होता है वो भी घट, घटता है। तो जब घटता है तो जब हम लोग जानते हैं NIMI का अकॉर्डिंग वायर सीट्स का जो वायर गेज का जो साइज होता है जीरो टू थर्टी सिक्स। तो आप लोग सोचेंगे कि जीरो टू थर्टी सिक्स जब थर्टी सिक्स जब मैक्सिमम साइज है तो thirty is the thinnest according to this option, क्योंकि फोर्टी नहीं होगा। तो ये क्वेश्चन मेरा ग्रुप में डिस्कस हुआ था, मेरा जो व्हाट्सएप ग्रुप है Tech Mechanical & Electrical, और एक मैं नया ग्रुप ओपन किया हूँ उसका नाम है मैक-, मैकेनिकल ग्रुप। तो Tech Mechanical & Electrical में क्वेश्चन डिस्कस किया था, तब मैं राइट बोला था फोर्टी, लेकिन एक स्टूडेंट बोला था thirty is the right answer. तो मैं थोड़ा डाउट में था क्योंकि थर्टी कभी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता मैं अभी बता देता हूँ। NIMI भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी को माना है, क्योंकि हो सके कि NIMI में एन जो दिया है zero to thirty six range है, लेकिन बलबीर सिंह जो अलग अलग बुक है उसमें जीरो टू फोर्टी ज़्यादा दिया रहता है, फोर्टी इज़ द थिनेस्ट होता है। तो NIMI फोर्टी को ही राइट आंसर माना है क्योंकि फोर्टी की forty is the right answer, ठीक है। तो रेंज फॉर जीरो टू फोर्टी भी होता है, तो फोर्टी हम लोग राइट आंसर मानेंगे। Okay, next question, as per Indian standard special set of slip gauge is used consisting of, जो इंडियन स्टैंडर्ड का हिसाब से कौन सा स्लिप गेज ज़्यादातर हम लोग स्पेशल स्लिप गेज हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं, वो होता है वन वन ट्वेल्व, ठीक है, वन वन ट्वेल्व हम लोग यूज़ करते हैं। तो स्लिप गेज हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं? स्लिप गेज सहायता करते हैं जो परपेंडिकुलर होता है उसको, मतलब हाइट के लिए वो सहायता करता है। इसे स्लिप गेज होता है एक हाइट देता है, तो एक हाइट को निकालने के लिए हम लोग स्लिप गेज यूज़ करते हैं। तो कभी-कभी क्वेश्चन में भी देता है, तो स्लिप गेज क्या दर्शाता है, तो हाइट को दर्शाता है। तो हाइट को भी हम लोग बोल सकते हैं, परपेंडिकुलर भी बोल सकते हैं, हाइट और परपेंडिकुलर सेम है। Next question, as shown in the figure below what is being used to check spark plug gap. जो ये जो स्पार्क प्लग गैप है ना, स्पार्क प्लग गैप है, तो उसका अंदर क्या डाल के हम लोग चेक कर रहे हैं, ये बोलता है, ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसको बोलता है फिलर गेज। फिलर गेज का हम लोग जानते हैं काम होता है, दोनों जब मेटिंग पार्ट होता है, कोई होल और शाफ्ट मैच किया, कोई भी मैच किया, दोनों मेटिंग पार्ट के अंदर जो क्लियरेंस है वो गैप है वो चेक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं फिलर गेज। तो, तो ये जो इसका अंदर जो गैप है वो मापने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे फिलर गेज। तो फिलर गेज का भी कभी-कभी दूसरा नाम पूछता है, तो फिलर गेज का दूसरा नाम होता है थिकनेस गेज। आप लोग प्लीज़ याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, what is the type of thread shown below. ये कौन सा टाइप ऑफ थ्रेड होता है, इसको बोलता है बटरेस थ्रेड। बटरेस थ्रेड एक होता है 90 डिग्री और एक होता है 45 डिग्री, ठीक है। तो ये होता है बटरेस थ्रेड, ठीक है। तो बटरेस थ्रेड कभी-कभी ये भी ऑप्शन में दे देता है, सॉटूथ थ्रेड कभी-कभी ऑप्शन में नहीं देता है, तब बोल देते हैं कारपेंटर वाइस में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, जब सॉटूथ वाइस नहीं रहता तो buttress thread is the right answer, ठीक है। Next question, chain drives use. जब चेन ड्राइव हम लोग यूज़ करते हैं जनरली हम लोग, अगर हम लोग देखेंगे साइकिल में देखेंगे तो साइकिल में क्या होता है, हम लोग स्प्रॉकेट यूज़ करते हैं। तो स्पेन जब चेन ड्राइव यूज़ करेंगे तो सब स्प्रॉकेट होना जरूरी है, ठीक है। तो स्प्रॉकेट हम लोगों को यूज़ करना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का हिसाब से इसका राइट आंसर हो जाएगा स्प्रॉकेट। स्पार्क गियर भी नहीं है, वार्म गियर भी नहीं है, आइडल गियर भी नहीं है, स्प्रॉकेट हम लोग यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि what is rotary motion. Rotary motion क्या है? तो रोटरी मोशन होता है जब रोटेशन में मोशन होता है। तो रोटेशन में मोशन होता है क्या? मूवमेंट इन ए सर्किल। जब सर्किल में रोट मूव करता है तो उसको बोलता है रोटरी मोशन। और लीनियर मोशन कि, किसको बोलता है? Movement in a straight line, इसको बोलता है लीनियर मोशन, ठीक है। तो आप लोग प्लीज याद रखना। Next question, due to slip of the belt the velocity ratio of the belt drive. जब बेल्ट स्लिप हो जाएगा तो वेलोसिटी रेशियो भी डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो बेल्ट का अगर अंदर आप स्लिप का बात करेंगे तो स्लिप क्या होता है पहले बताएंगे। क्रीप क्या होता है? एक बहुत ही ज़्यादा टाइट, जब बेल्ट और पुली ड्राइव है तो बहुत ज़्यादा टाइट टाइट है और लोड भी बहुत ज़्यादा है, तो धीरे धीरे जब घूमता रहेगा घूमता रहेगा, एक दो दिन का बाद, एक महीने का बाद वो धीरे धीरे लोड का वजह से और उसका अंदर जो टेम्परेचर होगा तो धीरे धीरे वो बड़ा होते लगेगा, क्योंकि वो टें, टेंशन में थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो ये जो प्रॉब्लम होता है, टेन बड़ा हो जाता है कुछ दिन यूज़ करने के बाद, कि एक दो दिन यूज़ करने के बाद, ये फॉल्ट को बोलता है हम लोग क्रीप। और क्रीप होने के बाद जो फॉल्ट होता है उसको बोलता है बहुत ज़्यादा ढीला हो जाता है बेल्ट। तो बेल्ट होने के बाद हम लोगों को क्या हो जाता, स्लिप हो जाता, ऑटोमेटिकली बेल्ट ऑटोमेटिकली बेल्ट गिर जाता। तो बेल्ट जब गिर जाता तो वेलोसिटी रेशियो में भी मात्रा कम हो जाता, वेलोसिटी रेशियो भी कम हो जाता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, which of this is use to guide the tool and hold the job in mass production. Mass production में कौन सा एक इक्विपमेंट है जो टूल को गाइड करता है, जॉब को होल्ड करता है? टूल को गाइड करता है और जॉब को होल्ड करता है, उसको बोलता है जिग, ठीक है। और कभी कभी ये भी पूछ लेता है कि फिक्सर क्या है, तो फिक्सर होता है सिर्फ जो जॉब है वर्कपीस को सिर्फ पकड़ता है और कुछ नहीं, वो टूल को गाइड नहीं करता। और गेज होता है एक चेकिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। हाउसिंग होता है बियरिंग का जैसे हाउसिंग होता है, ऐसे कुछ नहीं है। Next question, the cutting tool shown in figure below is used on. ये जो कटिंग टूल है तो आप लोग देख सकते हैं, ये जो कटिंग टूल है, अगर कोई नया देख रहे हैं फिर भी आप लोग इसका जो नाम है आप लोग बता सकते हैं। अब मैं भी कभी देखा नहीं है, इसको बोलता है ब्रोच टूल। तो आप लोग ये अगर क्वेश्चन एग्जाम में आया तो इजीली आप लोग बता सकते हैं कि इसको बोलते हैं ब्रोच टूल, क्योंकि ये दिया है टोटल ब्रोच लेंथ, ठीक है। तो जो जो ब्रोच टूल यूज़ किया है तो उसको शायद मालूम है, तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रोच मशीन। ये जो टूल होता है तो ये कहाँ यूज़ होगा,
ब्रोचिंग मशीन में यूज़ होगा, क्योंकि ब्रोच टूल ब्रोचिंग मशीन में यूज़ होगा। Next question, the distance from a point on one thread to corresponding point on the next thread is called. जब कोई भी एक थ्रेड है, वेट, एक थ्रेड है तो ए पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस होता है इसको बोलते हैं distance between one point to the corresponding point is called as pitch. File में भी सेम होता है, तो फाइल से भी एक क्वेश्चन आता है तो उसको क्या बोलता है, पिच ही बोलता है। वन पॉइंट से जब कोरस्पॉन्डिंग पॉइंट बोलते हैं तो कोरस्पॉन्डिंग जब वर्ड यूज करते हैं तो उसको बोलता है हम लोग pitch. Next, the figure given below shows है, ये जो फिगर है इसको ये क्या दर्शाता है, तो इसको ये अब लोग जो जो डाई यूज़ किया है तो इसको स्प्लिट डाई बोलते हैं। तो हम लोग जानते हैं स्प्लिट डाई यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं, डाई हम लोग यूज़ कहाँ करते हैं, जब हम लोगों को एक्सटर्नल थ्रेड काटना पड़ता तो हम लोग स्प्लिट डाई यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस डाई यूज़ करके हम लोग ईजिली जो एक्सटर्नल थ्रेड है हम लोग काट सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is use to prevent a wheel और pulley from rotating on a shaft. एक शाफ्ट रोटेटिंग हो रहा है तो व्हील को प्रिवेंट करने के लिए बा उन दोनों को मेन क्वेश्चन का फैक्ट है कि उन दोनों को फिक्स करने के लिए, रोटेटिंग फ्लक्स को फिक्स करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो उन दोनों का बीच में शाफ्ट और पुली का बीच में हम लोग यूज़ करते हैं की, ठीक है, की हम लोग यूज़ करते हैं। तो की क्वेश्चन आता है, की से क्या क्या क्वेश्चन आता है, की से तो बहुत सारा की, जैसे वुड्रफ की से बहुत सारा क्वेश्चन आता है। वुड्रफ की का शेप होता है अर्धावृत्ताकार शेप होता है, अर्धवृत्ताकार शेप होता है, और जो होता है नेक्स्ट होता है की का मटेरियल क्या है, माइल्ड स्टील होता है। जीभ हेड की का जो होता है तो क्वेश्चन में बता दिया था कि सब जो पुली में हम लोग सबको फिक्स करते हैं तो उधर हम लोग कौन सा की यूज़ करते हैं, जीभ हेड की यूज़ करते हैं। जो टेपर की होता है उसमें टेपर की का जो रेशियो होता है वन इज टू था हंड्रेड होता है, ठीक है। तो आप लोग ये सब नोट्स करते रहना। Next question, what type of nut is shown in figure given below. ये कौन सा नट है, तो आप लोग इजीली देख सकते हैं ये जो नट है इसको बोलते हैं स्लॉटेड नट, क्योंकि इधर स्लॉट काटा है, एक दो तीन स्लॉट काटा है, इसको बोलते हैं स्लॉटेड नट्स, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, विंग नट हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं, विंग नट हम लोग यूज़ करते हैं जहाँ पे frequent removal and opening, removal and closing दरकार, जब जहाँ पे जल्दी जल्दी खोलना और बंद करना पड़ता है तो उधर हम लोग विंग नट यूज़ करते हैं। विंग नट हम लोग को हेक्सो में रहता है, ठीक है। तो next question, what is B in figure given below. जो बी है तो इसमें बी को क्या दर्शाता है, तो बी आप लोग देख सकते हैं, बी को बोलता है मेजर डायमीटर, ई होता है पिच डायमीटर, सी होता है माइनर डायमीटर, ठीक है, दिया तो आज टोटल 50 क्वेश्चंस हो गए, आप लोग देख सकते हैं। तो 50, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेजर डायमीटर हो जाएगा। तो मैं आज टोटल 50 क्वेश्चंस बता दिया, तो आप लोग देख सकते हैं, मैं, मैं एक दो मिनट पहले ही बता दिया कि कौन सा की का आकार सेमी सर्कुलर मतलब अर्धवृत्ताकार है, तो वुडराफ की का आकार अर्धवृत्ताकार है, ठीक है। स्क्वायर की का आकार स्क्वायर स्क्वायर जैसा है। जीभ हेड की में एक अलग से जी रह, जीभ रहता है, मतलब अलग से हेड रहता है, ठीक है। हेड क्या करता है, तो इजीली हम लोग वो हेड को खींच के बा ऐसे कुछ भी उधर लगा के थोड़ा अगर प्रेस करेंगे तो वो इजीली वो वाला की निकल जाता है। तो इसीलिए ये सब सुविधा पाने के लिए हम लोग जीभ हेड की यूज़ करते हैं। तो आज का टोटल 50 क्वेश्चंस हो गया, शायद आप लोगों को 50 क्वेश्चन से डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चंस हो गया। मैं जितना हो सके डिटेल्स में आप लोगों को बताने का कोशिश किया। आप लोग देख सकते हैं मैं मेरा लोकेशन भी चेंज हो गया क्योंकि आप लोग बैकग्राउंड देख के पता चल जाता आप लोगों को। तो कुछ दिन बाद 15-20 दिन के बाद मैं आप लोगों को मेरा जो मैं इतना दिन तक क्यों बिजी था सब लोग मैं सबको मैं बता दूंगा। और अब हम जानते हैं कि सब लोग वीडियो नहीं देखता है, लेकिन जिसको जिसको ज़रूरी है वो पूरा वीडियो देखता है, वो डाउनलोड करके भी देखता है। तो मैं मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि ये मेरा प्रोफेशन नहीं है, ये मेरा पैशन है। मेरे को अच्छा लगता है स्टूडेंट पढ़ाना, इसीलिए मैं पढ़ाता हूँ। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट शेयर करना, ठीक है। तो कुछ दिन बाद मैं भी बताऊंगा कि इतना दिन तक मैं क्यों क्लास नहीं लिया, मेरा जो जो अभी प्रॉब्लम हो रहा है मैं आप लोगों को सब कुछ डिटेल्स में बता दूंगा। तब तक आप लोग आप, आप लोग आप लोगों का प्रिपरेशन अच्छा करना, पढ़ते रहना, जैसे पढ़ रहे थे उससे भी अच्छा पढ़ते रहना, ठीक है। तो मैं जब भी प्रॉब्लम से निकल जाऊंगा आप लोगों को बहुत ही अच्छा अच्छा वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो जो आप लोगों को काम में बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, पढ़ाई में बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा। और कुछ भी डाउट हो तो आप लोग प्लीज़ हम लोगों का जो ग्रुप है Tech Mechanical & Electrical उधर जाके डिस्कस कर सकते हैं। और कोई भी डाउट होता है तो पर्सनली आप लोग डाउट को क्लियर कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग लिख ले सकते हैं, eight five eight three eight seven zero double two three. तो आप लोग मेरे को क्वेश्चन भेज सकता है, मैं जितना हो सके सॉल्व करने का कोशिश करूँगा। और मैं साइंस सब कुछ का क्लास लूँगा, ठीक है। तब तक अच्छा रहना, वीडियो को अच्छा से देखते रहना। बाय।